आप देख रहे हैं एमएनएस NEWS, सच जरूरी है।
नमस्कार दर्शकों, यह एमएनएस न्यूज नेटवर्क और आप देख रहे हैं MNS NEWSTV. मैं हूं आपके साथ सेजल। तो आइए देखते हैं आज की कुछ खास खबरें। एक नजर डालते हैं आज की हेडलाइंस की ओर। सरकारी कर्मियों की हड़ताल स्थगित, cm शिंदे ने दिया आश्वासन। इजाजत नहीं मिलने पर नीतीश कुमार की वाराणसी रैली रद्द। जनता चाहती है 2024 में मोदी सरकार बने। तीन राज्यों में जुटाकर लोगों ने इसकी शुरुआत की है, एकनाथ शिंदे। आइए देखते हैं खबरें विस्तार से। सरकारी कर्मियों की हड़ताल स्थगित, cm शिंदे ने दिया आश्वासन। विधानसभा में घोषणा करने के बाद कि पुरानी पेंशन योजना के संबंध में अंतिम निर्णय बजट सत्र में लिया जाएगा। राज्य सरकार कर्मचारी संघ ने पहले दिन अपनी अनिश्चितकालीन हड़ताल वापस लेने की घोषणा की। मार्च 2023 में राज्य सरकार के कर्मचारी अनिश्चितकालीन हड़ताल पर चले गए थे। सरकार के हस्तक्षेप के बाद यूनियन ने हड़ताल वापस ले ली थी, लेकिन पुरानी पेंशन योजना को लेकर अभी तक कोई घोषणा नहीं होने पर उन्होंने 14 दिसंबर से दोबारा हड़ताल शुरू कर दी। 13 तारीख को कर्मचारी संघ और सरकार के बीच हड़ताल को लेकर चर्चा हुई। सरकार को राज्य के अधिकारियों व कर्मचारियों के लिए पुरानी सेवा पेंशन योजना लागू करने को लेकर नियुक्त कमेटी की रिपोर्ट कर्मचारी संघों को दिखानी चाहिए। इसका अध्ययन करने का निर्देश दिया गया है और इस पर राय मुख्य सचिव के माध्यम से सरकार को सौंपी जाएगी। सरकार इस मूल्य सिद्धांत पर कायम है कि सेवानिवृत्त होने वाले कर्मचारियों की वित्तीय और सामाजिक सुरक्षा पुरानी पेंशन योजना के अनुसार उचित रूप से बनाए रखी जाएगी। सरकार को प्राप्त रिपोर्ट तथा उस पर चर्चा एवं अंतिम, अंतिम निर्णय इसी सिद्धांत के अनुरूप होगा। इसीलिए मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे ने विधानसभा में एक बयान के माध्यम से आश्वासन दिया कि इस रिपोर्ट पर अंतिम निर्णय आगामी बजट सत्र में लिया जाएगा। आइए बढ़ते अगले खबर की ओर। इजाजत नहीं मिलने पर नीतीश कुमार की वाराणसी रैली रद्द। बिहार में सत्ताधारी जनता दल ने मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के संसदीय क्षेत्र वाराणसी के अंतर्गत आने वाले रोहनिया विधानसभा क्षेत्र में 24 दिसंबर को प्रस्तावित एक रैली के लिए स्थानीय अधिकारियों द्वारा अनुमति देने से इनकार किए दिए जाने पर बृहस्पतिवार को योगी आदित्यनाथ के नेतृत्व वाली उत्तर प्रदेश सरकार की आलोचना की। जदयू के वरिष्ठ नेता और बिहार के ग्रामीण विकास मंत्री श्रवण कुमार ने कहा, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की 24 दिसंबर को वाराणसी की रोहनिया में होने वाले सार्वजनिक सभा रद्द, रद्द कर दी गई है। रोहनिया विधानसभा क्षेत्र में जगतपुर इंटर कॉलेज के प्रशासन ने जहां कुमार को एक सार्वजनिक बैठक बैठक करनी थी, स्थानीय प्रशासन और राज्य सरकार के दबाव के कारण हमें इनकी अनुमति देने से इनकार कर दिया। उन्होंने पहले कहा था कि हमें अनुमति दी जाएगी, लेकिन बृहस्पतिवार को उन्होंने इसके इनकार कर दिया। उत्तर प्रदेश में पार्टी के मामलों के प्रभारी श्रवण कुमार ने आरोप लगाया, उत्तर प्रदेश में योगी आदित्यनाथ की तानाशाही चल रही है। हमें वाराणसी में अपने पार्टी सुप्रीमो की सार्वजनिक सभा न करने देना सीधे तौर पर लोकतंत्र की हत्या है। हम जल्द ही सार्वजनिक सभा की अगली तारीख की घोषणा करेंगे। जदयू जल्द ही भाजपा को बेनकाब करने के लिए उत्तर प्रदेश में एक, एक जनसंपर्क अभियान शुरू करेगी। हम लोकसभा चुनाव के लिए एक ठोस रणनीति तैयार कर रहे हैं। रोहनिया की जनसभा में पूर्वांचल क्षेत्र के पार्टी नेताओं और कार्यकर्ताओं को शामिल होना था। रोहनिया वाराणसी का पटेल बहुल विधानसभा क्षेत्र है। आइए बढ़ते अगली खबर की ओर। जनता चाहती है 2024 में मोदी सरकार बने। तीन राज्यों में जीतकर लोगों ने इसकी शुरुआत की है। एकनाथ शिंदे। राजस्थान के नए मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा के शपथ ग्रहण समारोह में शामिल होने के लिए महाराष्ट्र के सीएम एकनाथ शिंदे जयपुर पहुंचे। इस दौरान उन्होंने मीडिया से बातचीत में कहा कि 2024 में मोदी सरकार रिपीट होगी। इसकी शुरुआत तीन राज्यों में जीतकर हो चुकी है। महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे जयपुर राजस्थान के लिए मुख्यमंत्री पद की शपथ लेंगे। जयपुर के रामनिवास बाग में अल्बर्ट हॉल के बाहर शपथ ग्रहण समारोह आयोजित किया जा रहा है। शपथ ग्रहण समारोह में शामिल होने के लिए महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे समेत कई प्रदेशों के मुख्यमंत्री भी जयपुर पहुंचेंगे। इस दौरान महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे ने कहा कि आज बहुत खुशी का दिन है। भजनलाल शर्मा को शुभकामनाएं देता हूं। लोगों ने प्रधानमंत्री मोदी की गारंटी और कार्यों को अपनाया है और कांग्रेस की गारंटी को ठुकराया है। 2024 में मोदी सरकार वापस बनेगी, इसकी गारंटी हो चुकी है। फिर से नरेंद्र मोदी को प्रधानमंत्री होने की गारंटी महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे ने जयपुर एयरपोर्ट पर मीडिया से बात करते हुए कहा कि राजस्थान की जनता ने बीजेपी पर विश्वास जताया है। एकनाथ शिंदे ने राजस्थान और महाराष्ट्र की जनता का अभिनंदन करते हुए कहा कि लोगों ने 2024 में नरेंद्र मोदी को प्रधानमंत्री होने की गारंटी दे दी है। अब आप हमारे चैनल को आपके मोबाइल पर भी देख सकते हैं। मोबाइल ऐप पर देखने के लिए Play Store MNS News TV apps download करें। इंस्टा, हाइक, ट्विटर, फेसबुक और कई सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर हमारा चैनल उपलब्ध है। आप इसे यूट्यूब पर भी देख सकते हैं, आप इसे लाइव भी देख सकते हैं www.mnsnewstv.com पर। अब वक्त हो चला दर्शकों ब्रेक का। ब्रेक से लौटने के बाद देखिएगा देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरें। बनी रहिए MNS NEWS TV पर। नमस्कार।
ये है एमएनएस न्यूज नेटवर्क और आप देख रहे हैं एमएनएस न्यूज।